नमस्कार, मैं हूं आशीष और आप लोग देख रहे हैं Medilife youtube channel. आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे Smuth Capsule के बारे में। एक कैप्सूल क्या है, इसकी Composition क्या मिलती है, यूज़ क्या क्या है, किन किन समस्याओं को ठीक करने के लिए इस कैप्सूल को यूज़ की जाती है, इसके साथ साथ इसकी पैकेजिंग क्या रहती है, प्राइस कितना है, स्ट्रेंथ क्या रहती है, इसका डोज क्या लेना चाहिए और कितना दिन तक इस कैप्सूल को कंटिन्यू आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ साथ इसका यूज़ करने के दौरान अगर किसी पेशेंट में कुछ साइड इफ़ेक्ट दिखाई देती है तो वो साइड इफ़ेक्ट क्या-क्या हो सकती है। वीडियो की अंत में हम लोग जानेंगे वो कौन-कौन सी पेशेंट है जिसमें इस कैप्सूल का यूज़ नहीं होती है। तो ये सभी बातों को सीखेंगे इस वीडियो में, इसलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि Smuth Capsule के बारे में आप लोगों को संपूर्ण इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। ये जो Smuth Capsule है ये एरिस्टो कंपनी का एक बेस्ट प्रोडक्ट है और ये आप लोगों को इंडिया में किसी भी मेडिकल शॉप में आसानी से मिल जाएगी। एक स्ट्रिप में टेन कैप्सूल रहती है और जिसकी एमआरपी है एक सौ साठ रुपया। इस कैप्सूल का Composition क्या मिलती है उसके बारे में जान लेते हैं। इसमें आप लोगों को दो सॉल्ट एक साथ मिलती है, एक है कैल्शियम डोसिलेट 500 mg, इसके अलावा डोकिसेट सोडियम मिलती है 100 mg इस कैप्सूल में। इसके यूज़ क्या क्या है, किन किन समस्याओं को ठीक करने के लिए इस कैप्सूल का यूज़ की जाती है उसके बारे में विस्तार से बात कर लेते हैं। सबसे ज़्यादा इसका यूज़ की जाती है पाइल्स में या bavasir में। bavasir की समस्या अगर किसी को होती है तब दोस्तों उनको टॉयलेट करने के दौरान बहुत कष्ट होती है। इसके अलावा टॉयलेट के साथ साथ खून भी गिरती है। इसका यूज़ तब की जाती है जब टॉयलेट के साथ साथ खून ज़्यादा गिरती है। तो इस कैप्सूल का इस्तेमाल करने से दोस्तों खून गिरना भी कम हो जाती है। इसके अलावा जो स्टूल है उनको स्मूथ कर देने के कारण से सुबह जब टॉयलेट करते हैं तो आसानी से बाहर आ जाती है। उन दौरान उनमें कुछ दर्द भी नहीं होती है। इसके अलावा जो रेडनेस होती है, सूजन रहती है, तो वो भी धीरे धीरे ठीक हो जाती है। तो उन दौरान दोस्तों पाइल्स की समस्याओं में भी इस कैप्सूल का यूज़ की जाती है। इसके साथ साथ अगर किसी व्यक्ति को या किसी को दोस्तों constipation की समस्या होती है तब भी इस कैप्सूल का यूज़ की जाती है। Constipation दिखाई देती है शरीर में अगर किसी भी कारण से पानी कम हो जाती है तब दोस्तों स्टूल बहुत ही हार्ड हो जाती है। उन दौरान दोस्तों सुबह टॉयलेट उनका नहीं होती है, थोड़ी सी होती है और बहुत ज़्यादा दर्द होती है। तो ये constipation की समस्या अगर लॉन्ग टाइम रहती है उन दौरान उनको आगे में चल के पाइल्स की भी समस्या धीरे धीरे दिखाई देती है। जैसे कि दोस्तों इसका लेने से क्या होते हैं, स्टूल में पानी भर देती है। इसके साथ साथ स्टूल को स्मूथ करने के कारण से वो सुबह आसानी से बाहर आ जाती है। तो उन दौरान दोस्तों constipation की समस्याओं में भी आपको आराम मिल जाती है। तो ये था कुछ इसका यूज़। इसके अलावा डॉक्टर साहब अपने एक्सपीरियंस के अनुसार अन्य बहुत सारे बीमारियों में इसका यूज़ कर सकते हैं। जब भी डॉक्टर साहब आपके लिए इस कैप्सूल को प्रिस्क्राइब करें तभी इस कैप्सूल का यूज़ कीजिएगा।
तो आगे में जान लेते हैं इसका डोज कैसे लेना चाहिए और कितना दिन तक इस कैप्सूल को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों किसी भी दवाई का डोज डॉक्टर द्वारा दी जाती है पेशेंट की कंडीशन को देख के, इसके अलावा उनके एज एंड वेट को देख के। इसकी नॉर्मल से यूज़ है सुबह शाम दो कैप्सूल आप इस्तेमाल कर सकते हैं खाने का बाद। तो इसका ड्यूरेशन होती है पाँच दिन से लेकर दस दिन तक डॉक्टर साहब आपके लिए प्रिस्क्राइब कर सकती है। अगर आपकी पाइल्स की समस्या बहुत ज़्यादा होती है उन दौरान दोस्तों बीस दिन तक भी इसका यूज़ करने का सलाह आपको डॉक्टर साहब दे सकती है। तो इसका यूज़ करने के दौरान अगर किसी पेशेंट को कुछ साइड इफेक्ट होती है तो वो साइड इफेक्ट क्या क्या हो सकती है। नॉर्मल से कुछ साइड इफेक्ट दिखाई देती है जैसे कि नोजिया होना, वॉमिटिंग, डायरिया की समस्या। बहुत सारे पेशेंट में दोस्तों गैस बनने की भी समस्या होती है, सीने में जलन होना, इसके अलावा जॉइंट पेन होना। अगर आपको इसकी मॉलिक्यूल से एलर्जी होती है तब दोस्तों एलर्जिक रिएक्शन भी दिखाई दे सकती है। तो ये था कुछ साइड इफेक्ट। इसके अलावा अनचाहे कोई भी कुछ साइड इफेक्ट दिखाई दे तो तुरंत ही इस कैप्सूल का इस्तेमाल करना बंद कर दीजिएगा और साथ साथ डॉक्टर से एक बार कंसल्ट जरूर कर लीजिएगा। वीडियो की अंत में हम लोग जान लेते हैं वो कौन कौन सी पेशेंट है जिसमें दोस्तों इस कैप्सूल का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। जैसे कि दोस्तों अगर आपको लीवर संबंधित कुछ समस्या है तब आप इसका इस्तेमाल नहीं कीजिएगा। इसके अलावा किडनी संबंधित कुछ समस्या है तब भी दोस्तों इसका इस्तेमाल नहीं की जाती है। इसके अलावा प्रेगनेंसी महिलाओं में भी इस कैप्सूल का यूज़ नहीं होती है। अगर आप इसका इस्तेमाल करना चाहते हैं उन दोनों दोस्तों डॉक्टर से एक बार ज़रूर सलाह ले लीजिएगा, उसके बाद ही इसका यूज़ कीजिएगा। आई होप दोस्तों आप लोगों को smuth capsule के बारे में संपूर्ण इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। तो ये सभी जानकारी आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा और साथ साथ मेरे Medilife चैनल को भी एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलो दोस्तों मिलते हैं और एक फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।